Hello friends, welcome to GATE Excellence. अपन बात कर रहे थे control system and control system के अंदर अपन बात कर रहे थे time response analysis of second order system. अपन ने डैम्पिंग की बात की थी, जीटा की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू के लिए अपन ने बात की थी। अंडर डैम्प्ड कब होता है, अनडैम्प्ड कब होता है, ओवर डैम्प्ड कब होते हैं, क्रिटिकली डैम्प्ड कब होता है, वो सारी बातें अपने लास्ट लेक्चर में बात की थी। और फिर अपन ने एक रूट लोकस डायग्राम भी बनाया था जीटा की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू के लिए, उसके रूट्स किस प्रकार से वेरी करते हैं उसके बारे में भी अपन ने बहुत डिटेल से बात की थी। आज अपन बात कर रहे हैं अंडर डैम्प्ड system की, क्योंकि क्रिटिकली डैम्प्ड system प्रैक्टिकली मतलब उसको इम्प्लीमेंट करना पॉसिबल है नहीं। जीटा की वैल्यू वन पे मेंटेन रखना बहुत ही मुश्किल बात है, क्योंकि अगर कोई भी पैरामीटर चेंज होगा तो जीटा की वैल्यू अगर ग्रेटर देन वन होगी तो क्रिटिकली डैम्प्ड ओवर डैम्प्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, और जीटा की वैल्यू थोड़ी सी कम होगी तो वो अंडर डैम्प्ड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, तो वो आपका पॉसिबल है नहीं। तो वो ओनली एक आइडियल केस है क्रिटिकली डैम्प्ड। और जीटा इज ग्रेटर देन वन की मैं अगर बात करूँ ओवर डैम्प्ड system की, वो फिजिकली सेकंड order system है, लेकिन वो फंक्शनली कैसा है, फर्स्ट order system है, तो वो अपन के लिए काम का है नहीं, उसकी अपन स्टडी कर चुके हैं फर्स्ट order system की। और जीटा की वैल्यू मैंने ये भी आपको बताया था, जब जीटा की वैल्यू नेगेटिव होती थी तो आपके दोनों के दोनों roots right half of S plane में चले जाते थे, तो वो system क्या हो जाता था, अनस्टेबल हो जाता था। और जीटा की वैल्यू जीरो पे अपन का system ऑसिलेटरी बन जाता था, वो system अपन का मार्जिनली स्टेबल बन जाता था, तो उसकी भी अपन बात करने वाले नहीं है। तो अपन ओनली फॉर रेस्पॉन्स एनालिसिस करेंगे अंडर डैम्प्ड system की, वो भी अपन only for unit step response के लिए बात करने वाले हैं। आप यहाँ लिखो response analysis of standard second order system, और सेकंड ऑर्डर के अंदर भी अपन ओनली फॉर अंडर डैम्प्ड की बात करेंगे। किसकी बात करने वाले हैं? अंडर डैम्प्ड system की बात करने वाले हैं। और आपको पता है कोई स्टैंडर्ड सेकंड order system का ट्रांसफर फंक्शन क्या होता था? C S upon R S की वैल्यू होती थी omega n square upon S square plus two zeta omega n S plus omega n square, ये होता था, बिल्कुल ये होता था। और आपको रेस्पॉन्स एनालिसिस क्या होती है? फॉर गिवन इनपुट आउटपुट की वैल्यू फाइंड आउट करना रेस्पॉन्स एनालिसिस कहलाती है। क्या? For a given input output की वैल्यू फाइंड आउट करना रेस्पॉन्स एनालिसिस कहलाती है। और आपको पता है अपन का इनपुट एक फिक्स इनपुट है, वो है यूनिट स्टेप इनपुट। अपन को response analysis only for unit step input के लिए ही करनी है। अपन इंपल्स के लिए रेस्पॉन्स एनालिसिस करते हैं, लेकिन यहाँ मैं नहीं करूंगा, क्योंकि अपन जब response analysis only stable system के लिए ही कर रहे हैं तो इंपल्स रेस्पॉन्स से आपको यही रिजल्ट मिलता है कि system स्टेबल है या नहीं।
अगर आपका इंपल्स रिस्पॉन्स एब्सोल्युटली इंटीग्रेबल है तब आप कहते हो system स्टेबल है, और अगर नहीं है तो आप कहते हो system अनस्टेबल है। वो तो अपन को यहीं से पता चल गया system अपन का अंडर डैम्प्ड है तो स्टेबल है, तो आपका इंपल्स रेस्पॉन्स को आपको फाइंड आउट करने की कोई जरूरत नहीं है। और आपको मैंने बताया था ramp response and parabolic response, उसको आपको एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है, उसकी analysis only for steady state error की बात करेंगे उस टाइम अपन करने वाले हैं। तो अपन के लिए ओनली एक इनपुट बचता है, वो आपका इनपुट है यूनिट स्टेप इनपुट। क्या है? यूनिट स्टेप इनपुट। और अगर मैं इसका लाप्लास लेता हूं तो उसकी वैल्यू आ जाती है वन बाई एस आ जाती है। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तब अपन इसका लेते हैं यूनिट स्टेप रेस्पॉन्स की बात करने वाले हैं। तो आप देखो CS की वैल्यू कितनी हो जाएगी, omega n square upon S square plus two zeta omega n S plus omega n square into one by S हो जाएगा। और अगर मैं इसका इन्वर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म लूंगा तो आप लेके देखना इसकी वैल्यू मिलेगी वन माइनस ई की power minus zeta omega n t upon under root of one minus zeta square, यहाँ आता sine omega d t plus phi और यू टी। जहाँ पर ओमेगा, ओमेगा डी क्या होता है आपको पता ही है, omega d equal to omega n under root of one minus zeta square होता था। और आपको पता है फाई क्या होता था, जीटा की वैल्यू किसके इक्वल होती थी, कोस फाई के। आप ये वैल्यू तो आपको पता ही होगी। ये आपका यूनिट स्टेप रेस्पॉन्स आपको मिलेगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये आपको याद होना ही होना चाहिए। क्यों याद होना चाहिए? कभी कभी आपको वो यूनिट स्टेप रेस्पॉन्स देगा और आपको जीटा और ओमेगा एन की वैल्यू पूछ लेगा। क्या पूछेगा? जीटा और ओमेगा एन की वैल्यू पूछ लेगा। तो आप सबसे पहले तो जीटा की वैल्यू यहां से फाइंड आउट कर सकते हो इसकी मदद से, फाई की मदद से भी आप जीटा की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो, या फिर ओमेगा, ये आपको पता होना चाहिए कि जो टी के मल्टीप्लाई में होता है वो ओमेगा डी होता है। यहाँ से आप जीटा की वैल्यू फाइंड आउट कर देते हो और यहाँ से आप जीटा की वैल्यू फाइंड आउट करके इसके अंदर रख दोगे तो यहाँ से आपको ओमेगा एन की वैल्यू मिल सकती है। बड़ी आसानी से आप फाइंड आउट कर सकते हो। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। कभी कभी आपको वो यूनिट स्टेप रेस्पॉन्स देगा और आपको system पैरामीटर की वैल्यू पूछ लेगा, तो आप बड़ी आसानी से बता सकते हो। अगर मैं इसका सीटी का अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो कुछ ऐसा कर्व बनेगा, सीटी विथ रेस्पेक्ट टू, अगर मैं टाइम के साथ में सीटी का कर्व बनाऊंगा तो कुछ ऐसा बनेगा, सीटी वर्सेस टी।
आपको पता है अगर मैं सीटी की इनिशियल वैल्यू की फाइंड आउट करूं, सी ऑफ जीरो की वैल्यू फाइंड आउट करूंगा तो आपको पता है ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ओमेगा डी टी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और आपको पता है साइन फाई की वैल्यू कितनी होती है, साइन फाई की वैल्यू होती है under root of one minus zeta square. अगर आपकी कोस फाई अगर जीटा है तो आपको कितना हो जाएगा, साइन फाई कितना हो जाएगा, आप बड़ी आसानी से बता सकते हो, ये हो जाएगा वन माइनस जीटा स्क्वायर। तो वन माइनस जीटा स्क्वायर से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये भी वन, ये भी वन, वन माइनस वन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सी ऑफ इन्फिनिटी की बात करूं, अगर फाइनल वैल्यू की मैं अगर बात करूं तो ये ई के पावर माइनस इन्फिनिटी पूरा कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आंसर कितना बचेगा, वन बचेगा। इसकी इसकी फाइनल वैल्यू कितनी है रेस्पॉन्स की, वन है। इनिशियल वैल्यू कितनी है, इनिशियल वैल्यू आपकी जीरो है और फाइनल वैल्यू कितनी है, वन है। तो आपकी फाइनल वैल्यू कहीं यहाँ पर है, ये आपकी फाइनल वैल्यू मैं इधर बना रहा हूँ, ये आपकी फाइनल वैल्यू है वन और इनिशियल स्टार्ट होगा जीरो से। अब आप इसका रेस्पॉन्स बनाओगे तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा। ये एक अंडर डैम्प्ड सिस्टम का यूनिट स्टेप रेस्पॉन्स आपको कुछ ऐसा मिलेगा। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। अब अपन इसके रेस्पॉन्स पैरामीटर की बात करेंगे, बहुत सारी बातें पूछेगा। और जब अपन रेस्पॉन्स से किसी पैरामीटर की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो रेस्पॉन्स पैरामीटर कहते हैं, जबकि अपन किसी ट्रांसफर फंक्शन से कोई पैरामीटर फाइंड आउट करते हैं तो उसको system पैरामीटर बोलते हैं और इसको बोलते हैं रेस्पॉन्स पैरामीटर। रेस्पॉन्स पैरामीटर हमेशा system पैरामीटर का ही फंक्शन होता है। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। सबसे पहले मैं अगर राइज टाइम की बात करूं, बात करता हूं राइज टाइम की, तो एक सेकंड ऑर्डर अंडर डैम्प्ड system के लिए राइज टाइम डिफाइंड कैसे होता है कि आप जीरो से स्टार्ट होके पहली बार वन को कब टच कर रहे हो, फाइनल वैल्यू को आप कब टच कर रहे हो, उस टाइम को बोलते हैं राइज टाइम। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। इसको अपन बोलते हैं राइज टाइम, यानी आप जीरो से स्टार्ट होके वन को फर्स्ट टाइम वन को यहां भी टच कर रहा है, यहां भी टच कर रहा है, यहां भी टच कर रहा है, ये काम नहीं आएगा। पहली बार कब टच कर रहे हैं उसको अपन बोलते हैं राइज टाइम। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। तो आप ये आपको याद रखना पड़ेगा, राइज टाइम की वैल्यू है pi minus phi upon omega. आप है ना इसको बड़ी आसानी से वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो, कुछ भी नहीं करना है। इसकी वैल्यू है ना वन के इक्वल में रखनी है। किसके इक्वल में रखनी है, वन के इक्वल में। तो वन से तो वन क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, जीरो के इक्वल आ जाएगी। ये तो आपके जीरो के इक्वल होगा नहीं, तो आपको साइन की वैल्यू किसके इक्वल होनी पड़ेगी, जीरो के इक्वल होनी पड़ेगी। तो omega D T plus phi की वैल्यू कितनी होनी पड़ेगी, Omega D T plus phi की वैल्यू एन पाई के इक्वल होनी पड़ेगी, तभी तो इसकी वैल्यू एन जीरो के इक्वल होगी। तो एन की वैल्यू मैं सबसे पहले लगूंगा वन रखूंगा तो ये आंसर कितना आ जाएगा, पाई माइनस फाइव उधर जाएगा तो किसका हो जाएगा, माइनस का, अपॉन में कितना आ जाएगा, ओमेगा डी आ जाएगा। ये आपको टी की वैल्यू मिल जाएगी। और मान लो आपको ग्राफ देके ये टाइम पूछ ले तो कुछ भी नहीं करना आपको। अब बड़ी आसानी से यहाँ पर आप कितना पुट कर, एन की जगह वन ना पुट करके आप ये अगर, अगर आप यहाँ टू पुट अप करोगे तो आपको है ना सिंपली ये वाला टाइम मिल जाएगा। एन की जगह टू करोगे तो ये सेकंड बार जब टच करेगा वो टाइम मिल जाएगा। एन की जगह आप अगर थ्री पुट करोगे तो तीसरी बार वन को कट करेगा वो मिल जाएगा। फोर रखोगे तो मतलब चौथी बार जहां कट करेगा उसकी वैल्यू मिल जाएगी। बड़ी आसानी से आप फाइंड आउट कर सकते हो। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। जो है ना पहला पिक होगा ना वो हमेशा इस कर्व का सबसे मैक्सिमम पिक होगा। क्या होगा, मैक्सिमम पिक। आपको यहां से आपको वो एग्जामिनर पिक टाइम भी पूछ सकता है। क्या इसको बोलते हैं पिक टाइम। क्या बोलते हैं, पिक टाइम। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। जब अपन अंडर डैम्प्ड सिस्टम की बात की थी तो अपन ने बात की थी अनडैम्प्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन की बात की थी, omega D equal to omega N one minus zeta square. ये इसकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन है, लेकिन इसका ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड धीरे धीरे क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। डीके होता होता क्या हो रहा है, वन को वन को टच कर रहे हैं, फाइनल वैल्यू को रीच कर रहे हैं। इसका एम्पलीट्यूड, ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड डिक्रीज होते होते वन को रीच कर रहे हैं, क्योंकि अंडर डैम्प्ड सिस्टम है। इसकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन कितना आ गया, ओमेगा डी आ गया। तो इसका बताओ ऑसिलेशन का टाइम कांस्टेंट कितना हो जाएगा, तो टाइम कांस्टेंट आपको मिल जाएगा two pi upon omega D मिल जाएगा। कितना मिलेगा, टाइम कांस्टेंट आपका two pi upon omega D मिलेगा। और एक आपका टाइम पीरियड कब कंप्लीट होगा आप, आप बता सकते हो। देखो यहाँ से करो स्टार्ट हो रहा है तो देखो वापस फिर से स्टार्ट कब होगा, यहाँ से, तो यहाँ पर आपका एक टाइम कांस्टेंट कंप्लीट हो जाएगा। ये आपका कितना हो गया, वन टाइम कांस्टेंट। और देखो ये क्या है, मिनिमा है, तो मिनिमा से मिनिमा ही तो होता है आपका, आपका टाइम कांस्टेंट, यही तो होता है, बिल्कुल यही होता है। और ये देखो ये क्या मिल रहा है आपको, आपको, आपको बीच में क्या मिल रहा है, मैक्सिमा मिल रहा है, पिक टाइम मिल रहा है। तो पिक टाइम कितना हो जाएगा, ये पूरा अगर आपका टाइम पीरियड है तो पिक टाइम कितना हो जाएगा, टाइम पीरियड बाई टू होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। टाइम पीरियड अपॉन टू हो जाएगा आपका पिक टाइम। तो आपको पिक टाइम कितना मिल जाएगा, आपको, आपको पिक टाइम मिल जाएगा अपॉन टू करूंगा तो कितना मिल जाएगा आपको, पाई अपॉन ओमेगा डी मिल जाएगा। आई होप यहाँ पर आपको, यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये आपका फर्स्ट पीक है।
ये आपका फर्स्ट मैक्सिमा है, ये आपका फर्स्ट मिनिमा है। अगर ये टाइम आपको पूछे तो कितना हो जाएगा, एक, एक टाइम पीरियड के इक्वल हो जाएगा। अगर आपको ये वाला पूछे, सेकंड, सेकंड मैक्सिमा पूछे तो सिंपली कितना हो जाएगा, इसके अंदर एक मिनिमा से मैक्सिमा तक जाने के लिए आपको टी बाई टू ऐड करना है। सिंपली टी प्लस कितना हो जाएगा, टी बाई टू हो जाएगा। और सिंपली अपन ये बात करें तो अगर आप, आप ये याद रखो n pi upon omega D, कितना n pi upon omega D, इसको आप पिक टाइम की तरह याद रखो। एन की जगह आप अगर ओड वैल्यू पुटअप करोगे, एन की जगह आप वन पुटअप करोगे तो फर्स्ट मैक्सिमा, एन की जगह आप अगर कितना थ्री पुटअप करोगे ओड वैल्यूज तो आपको सेकंड मैक्सिमा, एन की जगह आप फाइव पुटअप करोगे तो थर्ड मैक्सिमा, आपको मैक्सिमा मिलते रहेंगे। और एन की जगह अगर आप इवन वैल्यू पुटअप करोगे, एन की जगह अगर आप टू पुट कर, टू पुटअप करोगे तो आपको फर्स्ट क्या मिलेगा, मिनिमा। एन की जगह फोर पुटअप करोगे तो आपको सेकंड मिनिमा मिलेगा। और एन की ओड और इवन के लिए आपको मैक्सिमा और मिनिमा मिल, मिलता रहेगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ओवरशूट एंड अंडरशूट की वैल्यू आपको मिलती रहेगी। ये आपका मतलब आपको पिक टाइम का आइडिया मिल गया होगा, पिक टाइम क्या होता है। ये आपका पिक टाइम हो गया, वो आपका क्या हो गया, राइज टाइम हो गया। ये आपका क्या हो गया, पिक टाइम। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अब आपका आता है सेटलिंग टाइम। क्या होता है, settling time. Settling time depend करता है आप ना कितना टॉलरेंस अलाउ करते हो। आप अगर अपन control system में टू परसेंट टॉलरेंस को क्या करते हैं, अलाउ करते हैं, और टू परसेंट टॉलरेंस को अलाउ करते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग सेटलिंग टाइम होता है फोर टी होता है। कितना होता है, फोर टी होता है। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। जैसे देखो अपन, मैंने आपको बात की थी, अपन अंडर डैम्प्ड सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो ये आपके आगे, ये आपके दोनों रूट हो गए। क्या होंगे दोनों रूट, क्या होंगे, कॉम्प्लेक्स होंगे, कॉम्प्लेक्स और क्या कॉन्जुगेट होंगे। ये आपका हो गया जे ओमेगा डी होगा, ये आपका कितना होगा माइनस जे ओमेगा डी, और ये कितना हो जाएगा आपका माइनस अल्फा। ये वाली आपकी डिस्टेंस कितनी होगी, अल्फा। टाइम कांस्टेंट की बात करता हूँ तो आपको पता है time constant one by alpha ही तो होता है। पोल की जे ओमेगा अक्ष से डिस्टेंस कितनी है, अल्फा, तो वन बाई अल्फा कितना हो गया, टाइम कांस्टेंट हो गया। तो आपका सेटलिंग टाइम किसके इक्वल होता है, फोर, फोर टी के फोर बाई अल्फा। ये settling time four time constant के इक्वल होता है। ये आपका two plus minus two percent tolerance के लिए ये आपका सेटलिंग टाइम होता है। यानी ये मान लो आपका टू परसेंट टॉलरेंस है। यहाँ पर मैं अगर आपको बना के बताऊं, मान लो ये आपका ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट जीरो टू, ये हो जाएगा पॉइंट नाइन एट हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये आपका पॉइंट नाइन एट, ये आपका plus minus two percent tolerance की मैं अगर बात करूं तो ये आपका हो जाएगा। तो देखो इसके अंदर ये जो आपका बैंड है टू परसेंट टॉलरेंस वाला बैंड है, इसके अंदर कर्व सबसे फर्स्ट टाइम है ना कब एंटर हो रहा है, तो आप कहोगे यहाँ, यहाँ एंटर हो रहा है, फिर इसके अंदर से बाहर नहीं निकल रहा है। तो ये टाइम इसके करस्पॉन्डिंग जो आपको मिलेगा टाइम उसको अपन बोलेंगे सेटलिंग टाइम। क्या बोलते हैं? सेटलिंग टाइम। और सेटलिंग टाइम से पहले वाले पीरियड को अपन बोलते हैं ट्रांजिएंट पीरियड, और सेटलिंग टाइम के बाद वाले पीरियड को अपन बोलते हैं स्टेडी स्टेट पीरियड। ऐसे तो मैं अगर आइडियली, आइडियली बात करूं तो steady state period T equal to infinity पे अचीव होगा, लेकिन थ्योरेटिकली अपन फोर टाइम कांस्टेंट के बाद सेटलिंग टाइम के बाद अपन ये एज्यूम कर लेंगे कि सिस्टम स्टेडी स्टेट को रीच कर लिया है। अपन ये एज्यूम करके चलते हैं कि अपन का सिस्टम स्टेडी स्टेट को रीच कर चुका है। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। सेटलिंग टाइम का आइडिया होना चाहिए, पिक टाइम का आइडिया होना चाहिए, राइज टाइम का आपको बहुत अच्छा सा आइडिया होना चाहिए। अब अपन बात करने वाले पीक ओवरशूट की। किसकी बात करने वाले? पीक ओवरशूट की वैल्यू। पीक ओवरशूट की वैल्यू अपन निकालने वाले हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि आपका पीक ओवरशूट होता क्या है, इसकी बात अपन करने वाले हैं। अपन, अपन बात करने वाले हैं पीक ओवरशूट की। हमेशा अपन परसेंटेज पीक ओवरशूट की बात करना ही पसंद करते हैं, और परसेंटेज पीक ओवरशूट की वैल्यू होती है आपकी कर्व की मैक्सिमम वैल्यू। आपको पता है मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे होती है? पीक टाइम पे मैक्सिमम वैल्यू होती है। और आपके कर्व, कर्व की फाइनल वैल्यू है स्टेडी स्टेट वैल्यू अपॉन क्या होती है? Steady state value into hundred. इसको बोलते हैं पीक ओवरशूट। क्या होता है ये आपका peak overshoot. Peak overshoot क्या होता है? कर्व की maximum value minus steady state value upon steady state value into hundred. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। मतलब ये आपकी क्या हो जाएगी, ये, ये वाली आपकी वैल्यू हो जाएगी कर्व की C of T of peak value, और ये जो आपकी वन है ये आपकी क्या हो जाएगी C of final value. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। कभी भी आपको पीक ओवरशूट कहे तो इसका मतलब क्या होता है, peak value minus final value upon final value into हो। और इसकी वैल्यू आपको क्या होती है, ई की power minus zeta pi upon under root of one minus zeta square into, ये आपका होता है परसेंटेज पीक ओवरशूट। क्या होता है? Percentage peak overshoot. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। और अगर आपको कभी परसेंटेज में ना दे के सिंपली पीक ओवरशूट दे, तो अगर देखो इसको और इसको मैं आपस में कंपेयर करूंगा तो देखो हंड्रेड से हंड्रेड आपस में क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा बिल्कुल। तो देखो C of T of peak value minus C of final value upon वाली अपॉन वाली वैल्यू को आप उधर भेज दो, यानी उस उस कर्व की फाइनल वैल्यू इंटू ई की power minus zeta pi upon under root of one minus zeta square. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये क्या हो गई? पीक वैल्यू। अपन के स्टैंडर्ड के केस में तो अपन की फाइनल वैल्यू कितनी मिल रही है? वन मिल रही है, तो सी इन्फिनिटी का कुछ सिग्निफिकेंस बचेगा नहीं। लेकिन अगर फाइनल वैल्यू वन ना हो के कुछ अलग हो तो उस केस में आपको फाइनल वैल्यू से मल्टीप्लाई करना मत भूलना, सी ऑफ इन्फिनिटी से मल्टीप्लाई करना, और इसको अपन बोल देते हैं सिंपली पीक वैल्यू, मतलब maximum value minus final value को सिंपली पीक वैल्यू बोलते हैं, और परसेंटेज पीक वैल्यू बोलते हैं आपकी maximum value minus final value upon final value into hundred. और सिंपली पीक वैल्यू के अगर वो आपको पूछेगा तो peak value minus final value equal to क्या हो जाएगी? फाइनल वैल्यू इंटू ए की power minus zeta pi upon under root one minus zeta square. मैं एक आपको एग्जांपल की मदद से समझाऊं तो आपको बहुत डिटेल से समझ में आ जाएगा। मान लो आपके पास ये सिस्टम है four upon S square plus two S plus four, ये आपका एक सिस्टम मान लो आपको दे दिया, और इनपुट आपका यूनिट स्टेप इनपुट ना देके एग्जामिनर ने आपको इनपुट ऐसा दे दिया टू यू टी दे दिया। कितना दे दिया? टू यू टी दे दिया। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आपको पता है ये कितना हो जाएगा, आर एस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू बाई एस हो जाएगी। ये आपकी क्या होगी, C S upon R S होगा या नहीं होगा? बिल्कुल ये आपका C S upon R S होगा। यहाँ तक आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ से अगर मैं सी एस की वैल्यू फाइंड आउट करूंगा तो कितना आ जाएगा, four into S into S square plus two S plus four, और ये क्या ऊपर टू है तो इंटू कितना हो जाएगा, टू होगा या नहीं होगा? बिल्कुल। और अगर मैं इसकी फाइनल वैल्यू निकालना चाहूंगा तो आपको पता है यूनिट स्टेप इनपुट से आप अगर एस हटा के जीरो पुटअप कर देते हो तो आपको फाइनल वैल्यू मिल जाती है। ये आपने पढ़ रखा होगा, ये आपका सीधा शॉर्टकट होता है। एस हटा दो और इसके अंदर कितना पुटअप कर दो, जीरो, तो फोर से फोर कैंसिल आउट हो जाएगा और इसकी आपकी फाइनल वैल्यू कितनी मिल जाएगी, टू मिल जाएगी। यहाँ पर आपको फाइनल वैल्यू कितनी मिलेगी, टू मिलेगी। तो यहाँ फाइनल वैल्यू टू मिलेगी, तो यहाँ पर आपका पिक आउटशूट कितना मिलेगा, C of T P minus C of infinity की वैल्यू यहाँ पर आप टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ई की power minus zeta pi upon under root of one minus zeta square. जबकि आपको अगर आपको परसेंटेज पिक आउटशूट की वैल्यू पूछे तो वहां पर चाहे यूनिट स्टेप इनपुट हो चाहे यूनिट स्टेप इनपुट ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसकी वैल्यू सिंपली क्या हो गई, ई की power minus zeta pi upon under root of one minus zeta square होगा। यानी परसेंटेज पिक आउटशूट पे यूनिट स्टेप इनपुट हो चाहे सिंपली स्टेप इनपुट हो, उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आपका पिक आउटशूट पिक आउटशूट पे हमेशा यूनिट स्टेप ना हो तो फर्क पड़ेगा, और यह आपको केयरफुल रहना पड़ता है, सी इन्फिनिटी से आपको मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा।
और, और आपको, आपको ये भी एग्जामिनर कभी कभी प्रोवाइड कर दे, इधर मान ले आठ दे दे, कितना दे दे, एट दे दे, और इनपुट आपका मान लो इनपुट आपका यूनिट स्टेप इनपुट ही है। देखो इनपुट आपका यूनिट स्टेप है, लेकिन ये आपको स्टैंडर्ड सेकंड ऑर्डर नहीं दे, फिर भी आपको ये का ये ही मेथड यूज करना है। यहाँ पर भी अगर आप इसकी फाइनल वैल्यू फाइंड आउट करोगे तो फाइनल वैल्यू अगर एट रहेगा तो फोर से टू कटेगा तो पीछे कितना बचेगा, टू बचेगा। और जब आप पिक आउटशूट की वैल्यू फाइंड आउट करोगे तो आपको टू से मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये आपका हो गया पिक आउटशूट की वैल्यू। आई होप एमपी की वैल्यू क्या होती है, ये आपके फाइनल वैल्यू से, स्टेडी स्टेट वैल्यू से आपका पिक वैल्यू कितना दूर है, इसको अपन बोलते हैं मैक्सिमम पिक या पिक ओवरशूट। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। आपको राइज टाइम का अच्छा आइडिया आ गया होगा, पिक टाइम के बारे में आइडिया आ गया होगा और सेटलिंग टाइम के बारे में आइडिया आ गया होगा। और कभी-कभी आपको ऐसे भी सवाल मिल जाते हैं कि सेटलिंग टाइम, ये आपका सेटलिंग टाइम से पहले ये आपका क्या हो गया, ट्रांजिएंट पीरियड हो गया, फिर क्या हो गया, स्टेडी स्टेट पीरियड। और कभी-कभी एग्जामिनर ये भी पूछ सकता है कि स्टेडी स्टेट पीरियड में ये देखो सेटलिंग टाइम से पहले तो आपका क्या है, ट्रांजिएंट पीरियड है, फिर आपका क्या है, स्टेडी स्टेट पीरियड है। और कभी-कभी एग्जामिनर पूछ लेता है कि स्टेडी स्टेट पीरियड में एंटर करने से पहले कितने साइकिल्स कंप्लीट हो गए होंगे। तो आपको पता है टीएस की वैल्यू तो कितनी है, टीएस की वैल्यू है फोर बाई अल्फा, यही तो है फोर बाई अल्फा, ये वाला टाइम आपको पता है। और एक ऑसिलेशन का कितना टाइम है, two pi upon omega D, ये आप सॉरी ये ऑसिलेशन का है, टी ऑफ ऑसिलेशन लिख लेना ताकि आप वहां पर कंफ्यूजन ना हो। तो ये ऑसिलेशन का टाइम पीरियड कितना है, two pi upon omega D, और आपको टी एस पता है। तो देखो एक ऑसिलेशन कंप्लीट होने में इतना टाइम लगता है, तो इतने टाइम में कितने ऑसिलेशन कंप्लीट होंगे आप बड़ी आसानी से फाइंड आउट कर सकते हो। ये अपन की होगी रेस्पॉन्स एनालिसिस कंप्लीट। एक सेकंड ऑर्डर सिस्टम के जो भी आपके ट्रांजिएंट पैरामीटर होते हैं इनको अपन ट्रांजिएंट पैरामीटर्स बोलते हैं, चाहे वो राइज टाइम हो, चाहे सेटलिंग टाइम हो, और चाहे आपका पिक टाइम हो, चाहे आपका एमपी हो, कुछ भी हो। अब अपन बात करेंगे अगले लेक्चर में स्टेडी स्टेट एरर की, और इसको बोलते हैं स्टेडी स्टेट पैरामीटर। क्या बोलते हैं इनको, जो भी अपन, जो अपन आज बात की इनको बोलते हैं ट्रांजिएंट पैरामीटर, और जो अपन कल लेक्चर में बात करेंगे स्टेडी स्टेट एरर की उसको बोलते हैं स्टेडी स्टेट पैरामीटर, उसको अपन अगले लेक्चर में बात करेंगे। ये भी अपन बात करेंगे कि जो स्टेडी स्टेट पैरामीटर होते हैं वो सिस्टम के टाइप पे डिपेंड करते हैं, जबकि ट्रांजिएंट पैरामीटर सिस्टम के ऑर्डर पे डिपेंड करते हैं। ये भी आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है कि आपके ट्रांजिएंट पैरामीटर हैं वो सिस्टम के ऑर्डर टू ऑर्डर वेरी करेंगे, जबकि स्टेडी स्टेट जो पैरामीटर होता है वो सिस्टम के टाइप पे डिपेंड करता है, सिस्टम का ऑर्डर क्या होता है और, और आपका टाइप क्या होता है, इसकी बात अपन अगले लेक्चर में करेंगे। और अपन अगले लेक्चर में बात करने वाले हैं स्टेडी स्टेट एरर की, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो फिर इस लेक्चर के लिए इतने, थैंक यू सो मच।